Hello everyone, welcome to MYUPSC. देखिए, ज़्यादातर जो आरपीएससी या सबॉर्डिनेट बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपके कई लोगों के मैसेज आ रहे थे कि आप हमेशा बजट के जो समरी है उसके नोट्स वगैरह करवाते हैं, इस बार डिले कैसे हो रहा है, क्यों नहीं करवाया? तो थोड़ा सा क्या हुआ है, थोड़ा अलग सीन हो गया, इसलिए डिले हो गया है। बाकी करवाएँगे ज़रूर, अभी आपको इसका जल्दी ही करवा देंगे, आज करवा देंगे। बजट में क्या इंपॉर्टेंट है राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, जो राजस्थान का बजट है उसमें क्या स्कीम्स गवर्नमेंट की है, सारा आपको कंप्लीट करवाया जाएगा। आज क्या हुआ है कि जैसे ही जो सीएम है गहलोत साहब, ये बजट पेश कर रहे थे, तो इन्होंने कंटिन्यू लगातार है जो पुराना बजट, जो पिछला वाला बजट है उसी को पढ़ दिया इन्होंने। अब इनको पता भी नहीं चला कि ये पुराना बजट पढ़ रहे हैं, और अधिकारियों ने जो दिया होगा वही पढ़ते हैं ज़्यादातर, मुख्यमंत्री हो या कोई और भी नेता होता है, वो जो उनके ऑफिसर देते हैं वही पढ़ते हैं। वैसे राजस्थान में तो ये भी कहा जाता है कई बार कि अधिकारी सरकार चलाते हैं, पता नहीं सच्चाई क्या है, बट ऐसा कहा जाता है। तो इन्होंने पुराना भाषण पढ़ दिया। अब दो चीज़ें हो गई, जो लोग दो दो तरह की इसमें बातें कर रहे हैं कि अगर आपसे पूछा जाए कि राजस्थान की राजधानी क्या है और सामने वाला जवाब दे लखनऊ, तो इसमें दो चीज़ें हो गई कि राजस्थान की राजधानी तो आपको पता नहीं है, आपको उत्तर प्रदेश की राजधानी भी नहीं पता है। तो क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश की राजधानी पता होती आपको लखनऊ है तो आप राजस्थान की नहीं बताते। तो इसका मतलब आपको पुराना बजट पड़ा उसका भी नहीं पता था, नया बजट आपने आपको किसी क्या पूछ के नहीं बनाया, उसमें जो भी चीज़ें थी ये पता नहीं, ये अभी जांच होगी। इस पर काफ़ी नाराज़ हुए मुख्यमंत्री जी, और इनको पता जब चला है जब अपोजिशन पार्टी के लोग इस बजट पे हंसने लग गए, उन्होंने हंगामा किया, वो इसका मजाक बनाने लग गए, जब मुख्यमंत्री जी को पता चला है कि कुछ गड़बड़ है। फिर उसके बाद में है जो ये स्थगित कर दिया। और ऐसा हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि बजट भाषण के टाइम पे सदन को स्थगित किया गया हो। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि बजट भाषण चल रहा हो और उसमें सदन को स्थगित किया गया हो। अब इसमें हुआ क्या है कि जो बजट का ब्रीफकेस था मुख्यमंत्री जी के पास, उसमें कुछ पुराने बजट की जो कॉपी थी वो हो सकता है रेफरेंस के लिए दी हो या पता नहीं क्या वजह रही है, पर पुराने बजट की कॉपियाँ थी, कुछ प्रतियाँ थी, उसको ऐसा माना जा रहा है कि ऐसी गलती हुई है। अब इसमें जो भी वजह रही है गवर्नमेंट की, इसमें काफ़ी मजाक हुई है, काफ़ी किरकिरी हुई है। तो इसमें ऑब्वियस सी बात है कि जो भी ऑफिसर इस पे इन्वॉल्व हैं उन पे कार्रवाई तो होगी। और ये हंगामा दो तीन मिनट के बाद ही शुरू हो गया था, लेकिन ये कम से कम ऐसा कहा जा रहा है दस ग्यारह मिनट तक उसको पढ़ते रहे लोग, दो तीन मिनट बाद ही समझ गए थे अपोजिशन के कि तो पुराना बजट पढ़ रहे हैं।
और अब इन्होंने है जो चीफ सेक्रेटरी है जो उषा शर्मा जी राजस्थान के, जो उनको बुलाया है विधानसभा और उनसे पूछा जाएगा कि ये गलती क्यों है। मुख्यमंत्री जी इस पर काफ़ी नाराज़ है। अब अपोजिशन पार्टी के लीडर से कहा जा रहा है कि भाई इसको मानवीय भूल मान लिया जाए और सदन की कार्रवाई से इसको अलग माना जाए, लेकिन बीजेपी अपोजिशन में राजस्थान में तो वो मान नहीं रहे हैं। वो कह रहे हैं कि नहीं, आप दोबारा से बजट पेश करने की तारीख तय कीजिए और दोबारा बजट पेश कीजिए, ये बजट नहीं माना जाए। इस तरीके का चल रहा है। तो जैसे ही पूरा बजट होता है, अभी उसमें ब्रेक आया है, क्या होता है आगे देखते हैं, उसके बाद फिर आपको उसकी समरी, उसके नोट्स बजट के करवा दिए जाएंगे। Thank you.